असलाम अलेकों फ्रेंड्स कैसे हैं आप साब लोग उमीद करता हूंगे साब लोग बिल्कुल ठीक हूं सबसे पहले जी मौसम देखें कैसा हो रहा है अभी टाइम है तकरीबन एक बज रहे तकरीबन एक बज रहे एक सवाएक और धूप जो है ना सूरज यह बिल्कुल उप अब चूब है हूँ जाल रही है बहुत तेज ठंड हुआ है क्यों कि इसको क्या हुआ है और नाय मों देखें का फोया झांद कि दो कि ठंड रही है तो शायद इसको ठंड लगी है नहीं को खौल दो कुण सा था यह वाले किदर गया तो यह क्या सीन्हें गाई भी हो गया पता नहीं कौन सा था कौन सा था यह वाला यह वाला यह था कुछ लगता है थंड लगी है तो ची इनको खोल देते हैं वो एक बैठा हुगा है आजो यह तो सबसे पहले अंदर गुशती है ना अपनी के डूनती है जाकर प्यासेते पानी पे आके गिरे हैं यह देखें जी जो मेरे भाई के कबुटर है ना चार वो आज यह लेके जा रहा है घर यह जो फुल वाइट है दो एक वो अंदर है गुसाव है यह यह दोनों देंगे बाकी यह जो है ना रेड टेल और वो रेड टेल चारों मैं दोनों दो यह दो वो यह जो है यह हम बेजने हैं गउं तो इसको उड़ाते हैं जी इसको उड़ाते हैं दूसरे के बड़ मुझे है जोनों एक साथ जड़ा उड़ा उड़ेगा आप से पकड़ना जाता है ऐसे पकड़ना चाहिए एक आथ से पकड़ने होता है यह फैंकोस को उपर यह उड़े गई नहीं वो जागे बैठ गये थोड़ा सा उड़े जाके मज़ा आए जाकर बैठ जाता है तो जी अब भी पहले इनको थोड़े जेर खोलते हैं कभूत्रों को फिर उसके बाद डिपें में डालेंगे और इनको रहाना कर देंगे फिलाल इनको बाहर निकालो मुलगे देखें जी ये सारे बैठे हुए है आ जो जी आ जो वो कुबूतर बैठा गा है लिमो भी आ जाएगा ये आ गया जी ये आ गया तो जी ये है मेरी हर्गोशनी चोड़ दो इसको भी दूप है वैसे काने के लिए डूंटरी है तोते अंदर ही है ये चेक करेंगी तोते पानी कितना गंदा किया वे इन्होंने हमको डालते है हुराग भी और पानी भी तो जी दाने और पानी हम डाल के लिए अब ये डाल देते हैं इनको ये देखें ये देखें इसको मारने के लिए उपर चड़ा गया है चला रिचिए तंग करते हैं ये कबूतरों को इसी वज़ा हमको पूतर जो है ना गहुं बेज रहे हैं मारते हैं इसको पानी डाल दू इसकी भी सफाई करने वादी भी भी है ये बाहर फैंक लेते हैं तुझे खा लेंगे देखें जी कितना गंदा किया वे इन्होंने बोजदा दाने जाया करते हैं तो जारू इसको जारू से साफ करना पड़ेगा देखें जारू है घ्र हा कि हुआ कि जाथा गंदा कबुदर करते हैं लगे उपर बैठे साथे हैं ना में पीजरे के यह वो गणा करते हैं इसको क्योंकि तोत्रों की तो वो चोटी चोटी आती है बिठें तो बुत्रों की बड़ी होती है बस ठीक है तो किसी दिल्मोटर लगा गए दोना पड़ेगा अब आस इसको रखाओ अब उतर जी वह उपर चड़ गया है उनको पता चल गया है कि हमें गवं भीजने लगी है वो इसको जासे उपर चड़ गए है कि मैंने हुराग फेंगी है इस तोतों की और यह खा रहे हैं तो यह सारे इतने ट्रपोग हैं कि यहां पर आकि घुच्छत है यह मेरी पठी देखने चुकी है मुर्गी जो मेरी है यह कुड़क होगी थी लेकिन हम इसको बैठने नहीं दिया अंडे अगर नहीं दिये तो अब यह दुबारा से अंडे देना शुरू करेगी इसको हमने कुड़क से उठा दिये यार यह नीचे आए तो इनको पकड़ के डालें काटन में नीचे ही नही आज हमारा कभूतर ये उड़ गया है आज पहली पार उड़के गया है पहले कभी ये उड़ा नहीं है तो बस दुआ करें के वापिस आजे वो देखें वो सामने बैठा हुए है अला करें वापिस आजे आजे वापिस आओ नहीं आणा राजी अंदर से को कुबूतर निकाल के यहां पर बिठाते हैं दिवार पर फिर शायद आजाए यह पर बिठाते हैं यह पर यह आगया जी माशाल्ला वापिस आगे है अब इनको नीचे यहां पर आए अब छेड़ना नहीं है यह आप खुद आ जाएंगी नीचे फिर इनको कटन में डालना है और शेमस ब्हुत तंक है यह रख़ुक्त है यह नीचे आ गये हैं दोनों एक अंदर चला गया एक है इसको भी अंदर बेज दीए फिर अंदर द्राधाबंध गंकिन को पकड़ते हैं यहां पर डालते हैं काटन में चलो जी आ जो यह यहां और को किउद कपूतर कैसे पकड़ेंगे चलो तुम पकड़ो कैमरा मैं डालता हूं काटन में पकड़के कपूतर है लोगी लामीं को उस तरफ उठाओ इस आथ से पकड़ो वदर कैमरे के आगे हाथ आते हैं यहां से कि अधिश्य काटन में डालता हूं कि अधिश्य को पकड़ी है यह देखें नहीं चारों पकड़ी है वही है ना यह वही है कि अधिश्य को नीचे लेकर चबते हैं पहले एक और का है कि अधिश्य को गास नहीं डाला है और जिश्य हमने पैक कर दिए अभी यह खोश्य की बारे खोश्य को अंदर लेगया हो इसको अंदर लाओ उदास उदास इसका शोहर फोत हो गया बेवा वई है बिचारी मेरी बिचारी खोश्य की यह मुझे बहुत अच्छी लगती है हर्गोश मुझे बहुत अच्छे लगते हैं लखो उसको उतर और गास ले जाओ ठीक खाओ घास को बुतर मेरा गाया बैजी उड़ गया है पता ने कहां कहां गूम रहा होगा लेकिन अब उसका डर नहीं है वह वापिस आ जाएगा उसका मसला नहीं है पता नहीं किदर है किदर गया है वो है यह जी कबूतर अब उड़ रहा है तो जी फ्रेंट्स यह था अज का अवलाग होब आप तो पसंद आया होगा मिलते हैं कि सिने अफ्लाग में अपना ह्यार रखेगा अलाहाफेज